प्रेरित पौलुस कुरिन्थी कलीसिया के लिए लिखा हुआ पहली पत्री उसका पांचवी अध्याय एक से तेरह तक वचनों को पढ़ेंगे, उसके ऊपर हम मनन करेंगे। यहाँ तक सुनने में आता है कि तुम में व्यभिचार होता है, वरन ऐसा व्यभिचार जो अन्य जातियों में भी नहीं होता कि एक मनुष्य अपना पिता की पत्नी को रखता है। और तुम शोक तो नहीं करते जिससे ऐसा काम करने वाला तुम्हारे बीच में से निकाला जाता, परंतु गमन करते हो। मैं तो शरीर के भाव से दूर था, परंतु आत्मा के भाव से तुम्हारे साथ होकर मानव उपस्थिति की दशा में ऐसे काम करने वाला के विषय में ये आज्ञा दे चुका हूँ कि जब तुम और मेरी आत्मा हमारे प्रभु यीशु की सामर्थ्य के साथ इकट्ठे हो तो ऐसा मनुष्य हमारा प्रभु यीशु मसीह के नाम से शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौंपा जाए, ताकि उसकी आत्मा प्रभु यीशु के दिन में उद्धार पाए। तुम्हारा गमन करना अच्छा नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर पूरे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है? पुराना खमीर निकालकर अपने आप को शुद्ध करो कि नया गूंदा हुआ आटा बन जाओ, ताकि तुम अखमीरी हो। क्योंकि हमारा भी फसह जो मसीह है बलिदान हुआ है। इसलिए आओ हम उत्सव में आनंद मनावे, न तो पुराने खमीर से और न बुराई और दुष्टता की खमीर से, परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से। मैंने अपनी पत्री में तुम्हें लिखा है कि व्यभिचारियों की संगति न करना। यह नहीं कि तुम बिल्कुल इस जगत के व्यभिचारियों और लोभियों और अंधेर करने वालों या मूर्ति पूजकों की संगति न करो, क्योंकि इस दशा में तो तुम्हें जगत में से निकल जाना ही पड़ता। यह मेरा कहना है कि यदि कोई भाई कहलाकर व्यभिचारी या लोभी या मूर्ति पूजक या गाली देने वाला या पियक्कड़ या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगति मत करना, वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी न खाना, क्योंकि मुझे बाहर वालों का न्याय करने से क्या काम? क्या तुम भीतर वालों का न्याय नहीं करते?
परंतु बाहर वालों का न्याय परमेश्वर करता है, इसलिए उस कुकर्मी को अपने बीच में से निकाल दो। मसीह में मेरे प्रिय भाई बहन बच्चे लोग, जो वचन हम पढ़े हैं, इस वचनों से काफ़ी सारे बातों को हमें सीखना है। हमारा व्यक्तिगत जीवन के लिए, कलीसिया के लिए हमें कैसे सावधान रहना है। कलीसिया एक परिवार है, कलीसिया एक शरीर है, यीशु मसीह का देह है। इसमें एक एक विश्वासी एक अंग है। हम दुनिया के साथ भी हमारा बर्ताव होते हैं, चाल चलन दुनिया में हम रहते हैं, संसार में है, लेकिन हम संसार की नहीं है। बार बार यीशु मसीह बताते थे और उनका प्रार्थना में भी यूहन्ना सत्रह अध्याय में कहते थे, जैसा मैं संसार का नहीं हूँ, मेरे ये बच्चे लोग भी संसार के नहीं है, संसार में है। तो संसार में हम रहना पड़ता है, कलीसिया भी संसार में रखा हुआ है अपना काम करने के लिए, दुनिया को जीतने के लिए, दुनिया के साथ पाप में जाने के लिए नहीं है। कलीसिया दुनिया में रहेगा, लेकिन दुनिया कलीसिया के अंदर नहीं रहना चाहिए। यही हम इस अध्याय से, इस पांचवें अध्याय से हम सीख सकते हैं कितना खड़क रीति से प्रेरित पौलुस खंडन करते हैं। कलीसिया में एक व्यक्ति का गलत व्यवहार, जो अपने पिता का पत्नी को उसने अपना पति समान रखता था, तो उस गलत कामों के कारण काफ़ी सारे कलीसिया वाले इस बातों को देखते हुए वो लोग के जीवन में भी पाप करने के लिए हिम्मत आ जाएगा, वो लोग भी खराब हो जाएंगे। इस बातों को समझते हुए पूरा कलीसिया की बचाव के लिए, पूरे कलीसिया की आरोग्यता के लिए प्रेरित पौलुस इस पत्री को कड़क रीति से लिख रहा है। और ये भी नहीं कि जो व्यक्ति पाप कर दिए हैं उसको पूरा खंडन करके दंड दे के उसको नरक में भेजना है, वो भी पौलुस का विचार नहीं था। ज़रूर उसको कलीसिया से हटाने के लिए तो लिख रहे हैं, लेकिन वो भी उसका आत्मा का उद्धार प्रभु का दिन में मिलना चाहिए, वो भी पांचवी वचन में लिख रहे हैं। पांचवी आयत में हम देख रहे हैं उसकी आत्मा यीशु मसीह के दिन में उद्धार पाना चाहिए। ज़रूर उसको समझ में आना चाहिए कितना भयंकर काम उसने किया है।
हम इसका अगला अध्याय में जो हम आने वाले दिनों में हम देखने वाले हैं, छठा अध्याय में कैसे व्यभिचार के बारे में पौलुस लिख रहे हैं, जो भी पाप इंसान करते हैं उनके शरीर के बाहर में होता है, लेकिन जो व्यभिचार का काम करते हैं अपने शरीर के विरोध में ही पाप करता है। और ये भी है, हम सब मसीह का अंग है, हम मसीह का अंग को लेकर वेश्या का अंग नहीं बनाना है, क्योंकि जो कोई भी वेश्या के साथ व्यभिचार के काम करते हैं उसके साथ एक शरीर हो जाते हैं। जैसे पति पत्नी शारीरिक संबंध से एक शरीर हो जाते हैं, वैसे ही व्यभिचार करेंगे उस समय में भी इंसान उस व्यभिचार जिसके साथ करते हैं उसके साथ एक शरीर हो जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि मसीह का शरीर का अंग आप लोग उस अंग को व्यभिचारी के अंग नहीं बनाना है, उसके साथ दोनों जगह पे नहीं जुड़ना है। तो व्यभिचार ऐसे एक पाप है जो इंसान को भरमा देता है, इंसान को सारे अच्छे आनंद देने के लिए वायदा करता है, लेकिन आखिरी में बहुत दुख को पहुंचा देता है। तो इसलिए एक व्यक्ति का जो पाप है उसके कारण कलीसिया पूरा बिगड़ जाएगा। बोलते हैं तुम लोग तो अखमीरी हो, मतलब अभी तक ये लोग नया गूंदा हुआ आटा है, नई क्रिएशन, नई सृष्टि है। कलीसिया के सब विश्वासी लोग हैं, यीशु मसीह के लहू से धोए हुए लोग। अगला अध्याय में, छठा अध्याय में कहते हैं तुम लोग पहले ऐसे थे, तुम्हारा में काफी लोग लोभी थे, मूर्ति पूजक थे, व्यभिचारी थे, अंधेर करने वाले थे, लेकिन यीशु मसीह के नाम से, परमेश्वर की आत्मा से धोए गए, तुम लोग शुद्ध हो गए हो, ऐसा अगला अध्याय में कहता है। तो कलीसिया शुद्ध हो गया, कलीसिया शुद्ध रहना चाहिए। वापस सुअर के समान जो कीचड़ से निकाला गया उस कीचड़ में वापस जा करके उसका आनंद नहीं उठाना चाहिए। अगर कोई भी विश्वासी है अपने पापों में लगातार बना रहता है, वो अपना जीवन में अपना उद्धार को खो सकते हैं, अपना वापस शैतान की बंधन में चला जाता है। वही पौलुस बोलते हैं, वो उसके मन तो शैतान के पास चला गए हैं, तो उसके शरीर क्यों कलीसिया में रहता है, वो उसको जाने दो, पूरा शैतान के पास ही उसको हम दे देते हैं, ताकि उसको पता चलेगा शैतान कितना भयंकर है, कितना बेकार है, तो कम से कम मन फिरेगा, प्रभु यीशु के पास वापस आएगा करके। वो कोई भी व्यक्ति ऐसा दोनों जगह पर नहीं रहना है, शैतान के साथ पाप के जीवन में जीते रहेंगे व्यक्तिगत जीवन में, और कलीसिया में आकर के एक भक्तिमान जैसे वेश पहनते हुए यीशु मसीह के साथ भी एक ऐसा जीवन बिता रहा हूँ करके दिखावटी जीवन जीना प्रभु का इच्छा नहीं। इसलिए पौलुस के द्वारा परमेश्वर इस बातों को खंडन करते हैं।
तो ज़रूर इस बातों से अच्छा परिणाम को लाया है। हमको मालूम है आगे की पत्रियों में, दूसरे कुरिन्थियों की पत्रियों में हम देख सकते हैं, सातवीं अध्याय में कहते हैं, तुम ईश्वरीय भक्ति का शौक हुए हैं, तुम्हारे अंदर अच्छे परिणाम को लाए हैं, तुम इस बातों में जागृत हो गए, बहुत सावधान हो गए, बहुत दूर से रह गए हैं करके उनको तारीफ कर रहे हैं। तो और वो भी लिख रहे हैं, मैं जो व्यक्ति अन्याय किया है उसके वजह से भी नहीं है, जिस व्यक्ति के लिए अन्याय किया गया उसके लिए भी नहीं है, सारे कलीसिया की बढ़ोतरी के लिए इस बातों को मैंने लिखा है। मतलब ये इंडिविजुअल किसी व्यक्ति का प्रहार नहीं, अटैक नहीं है, कोई परिवार वाले के विरोध ही नहीं है। पौलुस कोई भी सेवक ज़रूर इसमें जो अन्याय किया गया वही है, जो इंसान के बेटा है, जो पापा को अन्याय किए, जो अन्याय किया गया वही है, उनके पापा है, उसके साथ उसने अन्याय किया। तो एक प्रभु का दास होने के नाते वो ऐसा भी नहीं है किसी एक का सपोर्ट में, किसी एक का विपरीत में, ऐसा नहीं है। दोनों को ही प्रभु के मार्ग में चलाना है। जिसका अन्याय हुआ है उसको भी सपोर्ट करना है, जिसने व्यक्ति ने अन्याय किया उसको भी डांटना है, उसको भी सही करना है। तो सारे कलीसिया की बढ़ोतरी होना चाहिए। तो ये भी बता रहे इसका ईश्वरीय भक्ति भाव का शोक किया है, उसकी वजह से अच्छे परिणाम आया है। और दूसरा कुरिन्थी दो में भी हम देख रहे हैं कैसे पौलुस वहाँ पर लिख रहे हैं, जो व्यक्ति मन फिराया वो दुख में डूब गया है, उसके लिए कह रहे हैं उसको दुखों के ऊपर दुख में डूबते डूबते शैतान की फंदा में फंस न जाएं और उसको माफ़ कर देते हैं क्योंकि उसने मन फिराया है और उसको वापस कलीसिया में जुड़ जाएं करके वो भी बता रहे हैं दूसरा कुरिन्थी दूसरा अध्याय में। और कहते हैं शैतान की चाल को हम जानते हैं, उसकी चतुराई को हम जानते हैं, शैतान हमें बेवकूफ़ नहीं बना सकेंगे। हम शैतान को बेवकूफ़ बनाने के लिए परमेश्वर का ज्ञान वचन हमको दिया हुआ है। तो एक तो पाप को हम सपोर्ट नहीं करना है, ज़रूर मन फिराव को लाना है। अगर मन फिराव हो जाते हैं और हम ज़रूर माफ़ी भी देना है किसी पर्टिकुलर आदमी के विरोध में, नहीं तो सपोर्ट में कलीसिया चलने वाला नहीं है। कलीसिया ऐसा कभी नहीं चलना है, कोई पर्टिकुलर आदमी के वजह से कलीसिया टूट जाए, नहीं तो कोई आदमी के वजह से कलीसिया चल रहा है, ऐसा भी नहीं है। परमेश्वर का आत्मा के द्वारा कलीसिया चलते रहेगा प्रभु के आगमन तक, और उसका जो पवित्रता है उसके लिए बहुत शोभा देने वाले बात है। ऐसे ऐसे व्यभिचार, मूर्ति पूजा, जो जो काफ़ी सारे चीज़, केवल व्यभिचार के पाप है नहीं, काफ़ी लोग इस बातों को नहीं समझ पा रहे। ऐसे ही तो काफ़ी सारे पाप है। कोई भी विश्वासी ऐसे कोई भी पापों में लगातार बना नहीं रहना है, लोभी नहीं रहना है, और बेफिक्र वाला मतलब कोई बातों के लिए कोई चिंता नहीं करने वाले भी लोग होते हैं, किसी के परवाह नहीं करने वाले लोग हैं। ये भी एक तरह से पाप है। अंधेर करने वाले, दूसरों का न्याय करने वाले, पैसे के मामला में बेईमानदारी से रहने वाले, ऐसे ऐसे जो चीज़ें हैं, मूर्ति पूजा है, ये सब चीज़ों से भी हम सावधान रहना है। ऐसे पाप हम पहले करते थे, लेकिन अभी हम नया नया जीवन में हम आ गए, नई सृष्टि बन गए हैं, तो हमारा कलीसिया में ऐसे चीज़ नहीं रहना है। ऐसे एक व्यक्ति के वजह से पूरा कलीसिया गंदा हो जाएगा, जैसे थोड़ा से खमीर पूरा गूंदा हुआ आटा को खमीरी कर देगा, खट्टा कर देगा। तो इसलिए बता रहे हैं कि उसको हम अलग करना है, और कलीसिया वालों को भी ये समझ में आना चाहिए, हम नया गूंदा हुआ आटा है, हमारा में पुराना खमीर नहीं रहना चाहिए। और उत्सव को हम ऐसा सही ढंग से मनाना चाहिए करके लिख रहे हैं। वो फसह का पर्व के बारे में बता रहे हैं। और निर्गमन बारह अध्याय में आठ से ग्यारह तक उस बातों को हम पढ़ सकते हैं। वहाँ पर लिख रहे हैं, उसके मांस को उसी रात आग में भूंजकर अखमरी रोटी और कड़वे साग पात के साथ खाएँ। उसको सिर पैर अंतड़ियाँ समेत आग में भूंजकर खाना, कच्चा या जल में कुछ भी पका कर न खाना, और उसमें से कुछ भी सवेरे तक न रहने देना, और यदि कुछ सवेरे तक रह भी जाए तो उसे आग में जला देना। और उसके खाने का ये विधि है, कमर बांधे, पाँव में जूते पहने और हाथ में लाठी लिए हुए उसे फुर्ती से खाना, यह तो यहोवा का पर्व होगा। वहाँ निर्गमन बारह अध्याय में हम देख रहे हैं, तो उसी बातों को पौलुस याद दिला रहे हैं। हमारे लिए उत्सव मनाने का है, हमारे लिए यहोवा का पर्व है। हम मिस्र से बाहर आ गए हैं, जैसे पाप की मिस्र से बाहर आ गए हैं, पाप की दासत्व से बाहर आ गए हैं यीशु मसीह के लहू से। वहाँ पर मेमना बलिदान हुआ, वो यीशु मसीह को दर्शाता है। उस समय के लोगों को जो बताए गए हैं, हमारा नया नियम के विश्वासी के लिए एक परछाया के रूप में, एक शैडो के रूप में बताए गए हैं। तो हमारे लिए असली है, हम एक अकमरी रोटी खा के हम अकमरी रोटी हम बन गए हैं। जैसे यीशु मसीह भी मत्ती का किताब में चले लोगों को बताते थे, फरसी लोग सदुकी लोगों की खमीर से सावधान रहना, वो लोग ऐसे खमीर बन गए हैं, खमीर खाकर, खमीर का देख के देख कर लोगों को गलत उपदेश देते हुए जो चीज़ हम खाते हैं उसके जैसे हम बन जाते हैं। जैसा एक आदमी व्यभिचार के पापों के बारे में वो सोचते रहा, उसमें पड़ गए, वो ये खमीर खाकर खमीरी बन गए कलीसिया के लिए, पूरा कलीसिया को इकट्ठा करने वाला एक व्यक्ति बन गया है। तो लिखते हैं वो हम लोग नया आटा है, हम खराब अभी तक हुए नहीं है, लेकिन इसको ऐसे जाने देंगे जरूर सब लोग गंदा हो जाएंगे। इसलिए सीधाई और सच्चाई के साथ हम उस पर्व को मानना चाहिए। यीशु मसीह में आ गए हैं, नया जन्म पाए हैं, हम कभी भी पुराना बातों को लगातार करते हुए न रहें। केवल विचार नहीं है, वैसे जितने भी पाप यहाँ पर लिस्ट में दिए गए हैं, कोई भी पापों में लगातार बना हुआ न रहें। ऐसा रहने से उनके लिए भी खतरा है, उनके द्वारा दूसरे लोगों को भी ठोकर का कारण रह जाएगा। तो इसलिए आज हमें समझना चाहिए, दुनिया में तो हमें रहना पड़ेगा, वो भी हम पौलुस लिखते हुए हम देख रहे हैं। कुछ लोगों के मन में ये भी आ गया, भाई ऐसे ऐसे लोगों को कलीसिया से हटा दे रहे हैं, तो दुनिया के बारे में क्या है, दुनिया में भी काफ़ी सारे पापी लोग हैं, उन लोगों को नहीं हटाना है क्या, नहीं तो हम उसमें से हट जाना है क्या, दुनिया से हट जाना है क्या, ऐसे भी कुछ लोग सोच रहे थे। लेकिन पौलुस समझा रहे हैं वो बात अलग है, दुनिया के साथ हमारा बर्ताव है वो अलग है, और कलीसिया में हमारा चाल चलन अलग है। कलीसिया में एक कुटुंब है, एक परिवार है, एक शरीर के अलग अलग अंग है, इसमें हम लोग सब एक साथ जुड़े हुए हैं। एक कलीसिया मतलब एक यीशु मसीह का शरीर है, साथ में जुड़े हुए, इसमें बीच में पवित्रता, सच्चाईता, प्रेम, सच्चाई, मनोभावना रहना बहुत जरूरी है। दुनिया में तो काफी सारे लोग पड़े हुए हैं, उनके साथ हम ज़्यादा नज़दीक संबंध में नहीं रह पाएंगे। भले हम साथ में काम करते हैं, ड्यूटी में जाते हैं, आते हैं, वो एक सीमा तक ही हमारा संबंध रहता है। एक परिवार जैसे एक नज़दीक संबंध में हम वहाँ नहीं रहते हैं। इसलिए वहाँ के जो व्यभिचारी लोग हैं, पापी लोग हैं, उनके बारे में हम कोई दंड नहीं दे पाएंगे, उनके बारे में हम ये नहीं बोल पाएंगे वो लोग दंड पाप कर रहे हैं उनको दंड दे दूं, ऐसा हम नहीं सोच सकते हैं। उनको दुनिया से हम नहीं हटा सकते हैं, हम भी दुनिया को छोड़कर नहीं भाग सकते हैं।
यीशु मसीह भी प्रार्थना किए थे यूहन्ना सत्रह अध्याय में, अ, मैं इस ये विनती नहीं करता हूँ कि उन्हें जगत से उठा ले, परंतु ये कि तू उन्हें उस दुष्ट से बचाए। परमेश्वर का इच्छा है कि हम दुष्ट दुनिया से बचे जाएं, और दूसरा है इस दुष्ट दुनिया को हमें बचाना है, बचाना है। ये भी हमारा मकसद है। दुनिया में कलीसिया रहने के लिए मकसद ये है, हम दुनिया को बचाने वाले हैं। दुनिया जैसे हम बन जाएंगे, हम कैसे बचा पाएंगे। इसलिए हमें समझना चाहिए, हम दुनिया जैसे नहीं बनना है, दुनिया को बचाने वाला हम लोग हैं। हम दुनिया में अलग ढंग का जीवन बिताना है। कलीसिया वाला सब पवित्रता की जीवन व्यतीत करना है, एक साथ सही रिश्ता में जुड़े रहना है। गलत रिश्ता वहाँ पर हानिकारक होगी, इसलिए वहाँ पर कह रहे हैं हम रहना ही पड़ता है दुनिया में जब तक जिंदा है। परमेश्वर हमको रखा है, इस दुनिया में हम रहना है। दुनिया वालों को ऊपर हम न्याय विधि नहीं दे पाएंगे, वो लोगों को परमेश्वर न्याय करेंगे। हमारा घर का ही मामला पहले हमें निपटाना है। हमारा घर में हम सावधानी से रहना है। परमेश्वर का घर है, सच्चाई के लिए खंबा है, गवाही है। इसमें हम रहते हुए प्रभु में आगे बढ़ना चाहते हैं। कलीसिया भी आगे बढ़ना है। तो इसके लिए ऐसे ऐसे जो पाप है वो लगातार बने रहने वाला बात को हम कभी भी जाने मत दे, सपोर्ट ना करें, ये अच्छा नहीं। पौलुस बोलते अच्छा नहीं, तुमको घमंड नहीं करना है। हम चारवीं अध्याय में हम कल मनन किए थे कि कैसे घमंड नहीं कर सकते हैं। इवन अच्छे लोगों के लिए भी बात कर रहे हैं, कोई भी प्रभु के दास पौलुस अपने बारे में भी बोल रहे हैं और दूसरे लोगों के लिए भी बोल रहे हैं जो दान वरदान से भरे हुए लोग हैं, चिन्ह चमत्कार भी कर रहे हैं, अच्छा खासा टीचिंग भी दे रहे हैं, उनके लिए भी बोल रहे हैं तुम कोई भी घमंड नहीं कर सकते हैं, ये सब परमेश्वर का वरदान है। तो जो भी अगर हम अच्छे काम किए हैं वो भी प्रभु के अनुग्रह से हम किए हैं। ऐसी स्थिति में तो हम पापों के विषय में बिल्कुल हम घमंड करना ही नहीं है। ऐसी चीजों को खंडन करना है, उस चीजों के बारे में ईश्वरीय शोक होना है। वही परमेश्वर की भक्ति भाव की शोक जो है दूसरे कुरिन्थी सात में लिख रहे हैं, आपके अंदर कितना सारा धून, कितना सारा सावधानी, कितनी सारे जागृति को लाया है करके लिख रहे हैं। वही शोक होना चाहिए पापों के विषय में। चलो सब लोग कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ करके ऐसा एक लाइटली लेने वाला बात नहीं होना चाहिए। जरूर हम उसको अपना व्यक्तिगत जीवन में भी, कलीसिया में भी हम उसको हटाना है। दुनिया से तो हम हटा नहीं पाएंगे, जरूर दुनिया में एक एक व्यक्ति को प्रभु में लाकर हम हटा सकेंगे, बल्कि टोटल दुनिया को जब तक प्रभु के राज्य न आए हम बदल नहीं पाएंगे। तब तक हम कलीसिया में सेवा करते रहेंगे। कलीसिया के द्वारा दुनिया को जीतना है, प्रभु में लाना है।
लेकिन कलीसिया अगर पवित्र नहीं होगी तो दुनिया को वो नहीं ला पाएँगे। इसलिए कलीसिया को पवित्र रखना है। कलीसिया में सब लोग पवित्र आत्मा का मंदिर है। वही छठा अध्याय में लिख रहे हैं, हम पवित्र आत्मा के मंदिर को हम सावधान से संभालना है। पवित्र आत्मा में मिला है, हमारा देह भी परमेश्वर से हमें मिला है, हम अपना नहीं है। परमेश्वर की सेवकाई के लिए हमको परमेश्वर ने बुलाया। कलीसिया में शरीर में अंग बनाया, एक दूसरे के साथ रहते हुए कलीसिया को आगे बढ़ाना है। कभी भी पाप के लिए हम बहाना न कहें और अपना पापों के कारण दूसरों के लिए हम नुकसान न पहुंचाएँ, कलीसिया को नुकसान न करें। पूरा कलीसिया भी परमेश्वर का मंदिर है, हमारा व्यक्ति का शरीर भी परमेश्वर का मंदिर है। हमारा शरीर को भी पवित्रता में हमें संभालना है, कलीसिया भी पवित्रता में आगे बढ़ना है। तो ये सारे बातों को मन में रखते हुए लिखते हैं कि कलीसिया में इस चीज़ों का कैसे बर्ताव होगी, कैसे इसको व्यवहार करना है, कैसे लोगों को हम इंस्ट्रक्शन देना है। तो आइए हम प्रार्थना करेंगे। हमारा कलीसिया में, हमारा व्यक्ति का जीवन में कोई भी पाप ऐसा लगातार बने रहने के लिए हमें छोड़ना नहीं है। बीच बीच में अपना जीवन की गति, रास्ता को हम जांचना है, उसको करेक्शन करना है, मन फिराव करना है। हमारा अंदर भी, हमारा भाई बहन किसी के अंदर भी कोई भी गलत भावना रहते हुए हम देखने के बाद भी ऐसा बिन देखते हुए, ऐसे बेफिक्र रहते हुए उसका हम लाइटली लेते हुए न रहें, उसको ज़रूर हम प्रेम से उसको समझाएँ, जो मन नहीं फिराएँ, उसके लिए जो एक्शन लेना है, लीडरशिप को परमेश्वर जो ज्ञान देंगे उसके हिसाब से करेंगे, उसमें हम सपोर्ट करना है। कभी भी ऐसे बातों के लिए लीडर्स के विरोध में खड़ा नहीं होना है। लीडर्स को परमेश्वर जैसा अगुवाई करेंगे, सबकी भलाई के लिए, कलीसिया के भलाई के लिए वो लोग करते हैं। विश्वासी लोग भी इस बातों को समझना चाहिए। पूरा कलीसिया की उन्नति के लिए, कलीसिया की भलाई के लिए कर रहे हैं। ऐसा नहीं किसी पर्टिकुलर इंसान के विरोध में वो कर रहे हैं, अपनापन से वो कर नहीं कर रहे हैं, कलीसिया के खातिर प्रभु यीशु के नाम से कर रहे हैं, तो सही मकसद से कर रहे हैं, सही ढंग से कर रहे हैं, सही विचार से कर रहे हैं, तो कलीसिया वाला सब उसके लिए सपोर्ट देंगे, प्रार्थना भी करेंगे, साथ देंगे। ज़रूर व्यक्तिगत जीवन जो पाप में पड़े आदमी भी बच जाएगा और कलीसिया भी ऐसे पापों से बच जाएगा। प्रभु के आगमन में कलीसिया एक पवित्र कुमारी के रूप में प्रभु के सामने खड़े हो पाएँगे। तो आइए हम प्रार्थना करेंगे। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं, हम स्तुति करते हैं।
आज का बहुमूल्य अवसर के लिए हम धन्यवाद देते हैं। आज जो भी हमारा भाई बहन प्रभु जी जो आपसे दूर है, पापों में डूबे हुए हैं, मोह माया में फंसे हुए हैं, दुनियादारी में, पापों में, व्यभिचार में, मूर्ति पूजा में, लोभ में अलग अलग विभिन्न तरह की पाप जो दुनिया में पाया जाता है, कलीसिया में भी आते रहते हैं, दुनिया में भी रहते हैं, दो रंग का जीवन बिताते हैं, ऐसे लोगों के जीवन में परमेश्वर पिता आप काम कीजिए, उन लोगों के जीवन में मन फिराव का अनुभव हो जाए, पापों को छोड़ें, मन फिरें, पवित्र बने, अपना शरीर को भी पवित्र आत्मा का मंदिर समझकर पवित्रता में संभाल के रखें और पूरा कलीसिया शुद्ध हो जाए, आपके आगमन के लिए तैयार हो जाए। हमारे को हम तेरे हाथों में समर्पण करते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ स्वर्गीय पिता, आमीन।